हालो फ्रेंड्स विल्कम टो पुष कीचिन आज एक रिक्वेस्टेड वीडियो टॉमिटो राइस पपड मेरा वीडियो हेल्प लगा तो लाइक श्यार कमेंट कीजिए और सस्क्राइब करना नहां बूले टॉमिटो राइस पपड बनाने के लिए एस व इंग्रिडियंस जो पाउडर एक चमच रेड चिली पाउडर टेस्ट का अगडिंग नमक आधर चमच हींग तो पहले ग्राइडर का जार में आड़ करके पीसके रेडि करूंगी है ना तो पीसके रेडि कर लिया एक बरतन और श्टेंटर ले लिया टामेटो पीडिको जो पिसके रेडि किया और छान के रेडी कर लूँगी तो जो एक्स्टा पाट रहेगा और अलग है अच्छी तरह से छाल दिया जो एक्स्टा पाट है और डिस्ट कट कर देते हूं टामेटो भीटी को छन के रेडी कर लिए इसमें थोड़ा पानी यूज करोंगी आदा ग्लस एसे क्यूंकि जो चाल का पाउडर में एड करोंगी यही पानी में बॉयल करूंगी इसके लिए पहले पानी अच्छी तरह से मीक्स कर लिए अभी नेक्स्ट प्रोसेस में चलते है गर्चान करके वाइल होने के लिए रख दिया इसमें टेस्ट के अगुडिंग नमग और रेड चिली पाउडर और जीरा पाउडर और आधा चमा छींग अची तरह से पहले मिक्स करके वाइल कर लेती हूँ मतले टामेट्च प्यूणी जो बनाया था और मसला डाल के अच्छी तरह से 5 मिनिट्स में वाइल इद कर लिया तामेटो कस्छा टेस्ट वर अच्छी तरह से चला जाये और मसला भी अच्छी तरह से पकच्छे अभी तोढ़ा-थोढ़ा करके गैस का फ्लेम लोक कर दूंगी और थोड़ा थोड़ा करके चावल के आटा डलती जाओंगी और मिक्स करती जाओंगी चावल के आटा के साथ और पांच बिनीट में अच्छी तरह से कुक कर लूँगी लो फ्लेम में और ऐसे मिलाते जाओंगी अच्छी तरह से मिला के हो गया अभी ढख के फाइब मिनिट्स और रख दूँगी अभी गैस बंद कर दूँगी पापड का मिश्रान में ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था थोड़ा लाइटली गरम है पहले एक प्लेट में निकल लेते हूं अच्छी तरह से मलके डो बना लूँगी फिर नेक्स प्रोसेस में जाओंगी पानी कम लगेगा तो थोड़ा गरम पनी यूज चर सकते हैं और नहीं तो जो मैं पानी का मिजर्मेंट बता हैं टामेटो प्यूरी के साथ डबल जो एक बॉल राइस प्लावर लेंगे तो ने बीद्ट टोमेटो प्यूरी और पानी मिला के दो बाउल यूज करने का उसमें पर्फेक्ट हो जाता है देखिए मेरा पर्फेक्ट हुआ एक चमच आयल एड़ कर देती हूँ तो हाथ में चिपके गव भी नहीं और बहुत अच्छी ते मलके तैयार होगा पहले दो मिनिट अच्छी तरह से मलके तैयार कर लेती हूँ अच्छी तरह से मलके हो गया अभी छोटा छोटा गुला बना लूँगी जैसे पापड चाहिए छोटा बड़ा उसी सब से इसे गुला बना लेती हूँ पहले पापड बनाने हमें आसानी होगा इसके लिए सारे बाल्स बना के तैयार कर लिया अभी एक एक बाल्स को अच्छी तरह से ऐसे दबा के स्प्रेड कर देती हूँ और एक प्लैस्टिक का सीट में थोड़ा सा वायल ग्रीस कर लेती हूँ ऐसे रखके बेल के रेडी करूंगी तो निकलने के भी आसानी हो जाएगा ऐसे हलका आतों से बेल के तैयार कर लिया और निकलने के भी आसानी हो जाएगा अब लोग को और एक पोसेस में दिखा रहा हूँ जो पोसेस अच्छा लगेगा ऐसे बना सकते हैं ऐसे प्लास्टिक के ऊपर रख के फट भी सकते हैं तो कुछ टेंशन का बात नहीं है ऐसे बेल के और जो एक प्लास्टिक का सीट हटा लेने का और जो बाउल लाता है नौर्मल घर का वाउल से ऐसे गोल सेप दे देने का और इसे पापड बेल के तैयार करने का दोनों प्रोसेस दिखाया आप लोग को जो पसंद आए उसी सबसे कर सकते हैं ऐसे साड़े पापड बेल के रेडि किया अभी दो दिन धूप में सुकने को बाद मिलती हूं टामेटो राइस पापड दो दिन धूप में सुकने को बाद ऐसे तैयार हो गया अभी फ्राइ करके आप लोग को दिखाते हूं और गरम होने के लिए रख दिया था अभी पापड फ्राइकर के रेडि कर लेती हूं और गरम हो गया अभी फ्राइकर लेती हूं अभी फ्राइकर लेती हूं दोनों साइट अची तरह से फ्राइकर लिया देखिए है ना मज़ेदार टोमेटो राइस पपर ऐसे सारे फ्राइकर कर लेती हूं राइस टोमेटो पपर फ्राइकर रेडि हो गया एक खाने में बहुत टेस्टी है देखिए कितना अच्छा हूं ऐसे इस रेशीपी देखने के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए फिर मिलते इक न्यूव रेशीप के साथ तब दक लिए बाई थैंक्स पर वाचिंग